Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 11 जून 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है हमारी कि अनियोजित टीकाकरण से कोरोना का नया रूप आ सकता है सामने। और ये आशंका इसलिए जताई जा रही है क्योंकि जो वैक्सीनेशन है वो प्रॉपर ढंग से नहीं हो पा रहा है, अभी भी बहुत पीछे हैं हम। तो इससे क्या होता है कि जो वायरस है वो अपना रूप बदलता रहता है, तो नया म्यूटेंट आने का इसमें आने की आशंका जताई जा रही है, जैसा कि ब्रिटेन में हो रहा है। ब्रिटेन में क्या हो रहा है कि जिस तरह 21 जून को लॉकडाउन में छूट देने की बात हो रही थी, लेकिन वहाँ पर दिन पे दिन लॉकडाउन के बावजूद केसेस बढ़ रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर लगभग तीसरी लहर मानी जा रही है, यानी कि जो कोरोना वायरस है उसने अपना म्यूटेंट चेंज कर दिया है। तो स्वास्थ्य विशेषज्ञों के एक समूह ने कहा है कि बड़े पैमाने पर अंधाधुंध और अपूर्ण टीकाकरण कोरोना वायरस के म्यूटेंट स्वरूपों के उभार की वजह बन सकता है। उन्होंने सुझाव दिया है कि जो लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं उनके टीकाकरण की कोई आवश्यकता नहीं है। इस समूह में भी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था यानी एम्स के डायरेक्टर और कोरोना संबंधित राष्ट्रीय कार्यबल के सदस्य शामिल हैं। इस संबंध में रिपोर्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सौंप दी गई है और इसमें कहा गया है कि बड़े पैमाने पर टीकाकरण की जगह केवल उन लोगों का टीकाकरण किया जाना चाहिए जो संवेदनशील और जोखिम की श्रेणी में हैं। Indian Public Health Association, Indian Association of Epidemiologist और Indian Association of Preventive and Social Medicine के विशेषज्ञों ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि देश में महामारी की मौजूदा स्थिति मांग करती है कि इस चरण में सभी आयु समूह के लिए टीकाकरण को खोलने की जगह इसमें महामारी संबंधी आंकड़ों से खुद को निर्देशित करना चाहिए। इसमें इससे यह रेखांकित किया गया है कि कम उम्र के वयस्कों और बच्चों का टीकाकरण साक्ष्यों पर आधारित नहीं है और यह किफायती नहीं होगा। इसमें जो कुछ सुझाव दिए गए हैं वो देख लेते हैं, पॉइंट वाइज दिए गए हैं कि संक्रमित हो चुके लोगों को टीके तभी लगाए जाएं जब साक्ष्य मिल जाए कि ये उनके लिए फायदेमंद है। दूसरा है, संक्रमण के आधार पर क्षेत्र और आबादी के लिए टीकाकरण कार्यक्रम तय किए जाएं। तीसरा पॉइंट है, वायरस के खिलाफ वैक्सीन मजबूत और शक्तिशाली हथियार है, किफ़ायती तरीके से अधिकतम लाभ के लिए रणनीतिक तरीके से इसका इस्तेमाल हो। फोर्थ नंबर है, वर्तमान परिदृश्य में फोकस मौतों में कमी लाने पर हो, इसलिए युवा वयस्कों का टीकाकरण किफ़ायती नहीं होगा। पांचवा पॉइंट है, दूसरी लहर के खात्मे का स्थानीय स्तर पर बार बार सीरो सर्वे कराया जाए ताकि टीकाकरण रणनीति को दिशा मिल सके। और छठा पॉइंट है हमारा कि ठीक हो चुके कोरोना मरीजों में पुनः संक्रमण, उनकी गंभीरता और उसके परिणाम के आंकड़े जुटाए जाएं ताकि इम्यूनिटी की अवधि का पता चल सके।
नेक्स्ट है कि नाइजीरिया सरकार ने कू पर बनाया आधिकारिक अकाउंट। अब ये कू क्या है? कू जो है वो ट्विटर का एक विकल्प माना जा रहा है और ये भारतीय कंपनी है। भारतीय भारतीय माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म कू ने गुरुवार को बताया कि नाइजीरिया सरकार ने अपना आधिकारिक अकाउंट कू पर बनाया है। उसने कहा है कि हमारी नज़र अफ्रीकी राष्ट्र में अपने प्रसार पर है। पिछले सप्ताह नाइजीरिया सरकार ने अपने देश में अमेरिकी इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर को अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया था। ट्विटर के साथ गतिरोध की पृष्ठभूमि में सरकार ने कू में अकाउंट बनाया है। कू के सह संस्थापक और सीईओ अप्रमेय राधाकृष्ण ने कू पर एक पोस्ट में कहा कि नाइजीरिया सरकार का आधिकारिक हैंडल अब कू पर है। मजेदार बात यह है कि उन्होंने यह जानकारी ट्विटर पर भी दी है। उन्होंने ट्वीट कर किया कि कू इंडिया पर नाइजीरिया सरकार के आधिकारिक हैंडल का स्वागत है। नेक्स्ट है कि मरणोपरांत निजता के अधिकार की नहीं है अनुमति, ये स्टेटमेंट दिया है हाई कोर्ट ने। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के जीवन पर आधारित कई फिल्मों पर रोक लगाने की मांग को लेकर दायर उनके पिता कृष्ण किशोर सिंह की याचिका को दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। न्यायमूर्ति संजीव नरूला की पीठ ने टिप्पणी की है कि मरणोपरांत निजता के अधिकार की अनुमति नहीं है। पीठ ने कहा है कि इन फिल्मों को ना तो सुशांत की बायोपिक के रूप में चित्रित किया गया है और न ही उनके जीवन में जो कुछ हुआ उसका तथ्यात्मक वर्णन है। पीठ ने सुशांत के पिता की इस दलील को गलत बताया कि फिल्म की सामग्री में उनके व उनके बेटे की प्रतिष्ठा को नुकसान होगा। ऐसे में अब 11 जून को रिलीज होने वाली न्याय द जस्टिस का रास्ता साफ हो गया है। नेक्स्ट न्यूज है कि तिब्बत में संयुक्त युद्धाभ्यास कर रहे पाकिस्तान और चीन की सेनाएं, यह दोनों ही देश अभी भी नहीं मान रहे हैं, जबकि पाकिस्तान के साथ संघर्ष विराम चल रहा, इंडिया का चल रहा है और अभी हाल ही में इसके 100 दिन पूरे हुए हैं भारत और पाकिस्तान के संघर्ष विराम के। चीन के साथ भी पेंगोंग झील से सेनाएं वापस हो रही हैं, लेकिन वहां पर जिस तरीके से लड़ाकू विमानों की तैनाती की जा रही है, अभी हाल ही में आपने देखा होगा न्यूज़ चैनलों पर या न्यूज़पेपर में भी कि भारतीय सेनाएं भी अब कश्मीर की तरफ मूव कर रही हैं, यानी कि कुछ सब, यानी ये कहा जा सकता है कि सब कुछ सही नहीं है। चीन व पाकिस्तान ने भारत संग सरहदी क्षेत्रों में स्थिति सामान्य बताने की आड़ में फिर से अपनी जंगी तैयारी शुरू कर दी है। दोनों देशों की वायुसेना इन दिनों पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी के पार तिब्बत में संयुक्त युद्धाभ्यास कर रही हैं। इसमें दोनों मुल्कों की सेना हवा से हवा में, जमीन से हवा में, समुद्र से हवा में मार करने वाली मिसाइलों, यूएवी, और ड्रोन का भी इस्तेमाल कर रही हैं। भारतीय सेना ने भी इस युद्धाभ्यास का नोटिस लेते हुए जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान के साथ सटी नियंत्रण रेखा और पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ सटी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सतर्कता बढ़ा दी है। दो दिन पहले पूर्वी लद्दाख में बता वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास देखे गए चीनी सेना के लड़ाकू विमान इसी युद्धाभ्यास में शामिल थे। उन्होंने बताया कि सामान्य परिस्थिति में जब कोई मुल्क युद्धाभ्यास करता है तो उसकी वायुसेना के लड़ाकू विमान ऐसे इलाके में उड़ान नहीं भरते जहां किसी दूसरे मुल्क के साथ सैन्य तनाव जैसी स्थिति हो। उन्होंने बताया कि तिब्बत में जारी यह संयुक्त सैन्य अभ्यास 15 जून तक जारी रहेगा। शुरुआती सूचनाओं के मुताबिक 22 मई को शुरू हुआ यह युद्धाभ्यास 15 दिनों के लिए था, बाद में इसकी अवधि बढ़ाई गई है। अब तिब्बत को क्यों चुना गया है? तिब्बत को चीन और पाकिस्तान द्वारा संयुक्त युद्धाभ्यास के लिए चुने जाने पर सेवानिवृत्त मेजर जनरल दिलावर सिंह ने कहा है कि तिब्बत को उसकी भौगोलिक परिस्थितियों के मद्देनजर चुना गया है। यह पूर्वी लद्दाख के साथ सटा हुआ है, जहां एक साल से चीन और भारत के बीच सैन्य तनाव है। यह इलाका पाकिस्तान के भी नज़दीक है। दोनों यह दोनों मुल्क इस युद्धाभ्यास से जहां इस पूरे क्षेत्र में अपने सैनिकों को भौगोलिक परिस्थितियों के अनुकूल बना रहे हैं, वहीं वह इसके जरिए भारत पर दबाव बनाने का प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि हिमालय के लिए बड़ा खतरा बना ब्लैक कार्बन। ब्लैक कार्बन ने हिमालय को तेजी से अपनी गिरफ्त में लेना शुरू कर दिया है। एक दशमलव एक सात लाख वर्ग किलोमीटर दायरे वाले मध्य हिमालय क्षेत्र में इसकी मात्रा दो से तीन गुना तक बढ़ गई है, जबकि पर्यावरण की गर्माहट में करीब चौबीस फीसदी तक बढ़ोतरी हो गई है। मध्य हिमालय क्षेत्र के अंतर्गत नेपाल से लेकर भूटान के बीच भारत का उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर शामिल है। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान के साथ शामिल इसरो, दिल्ली विश्वविद्यालय व आईआईटी कानपुर के हालिया शोध में यह जानकारी निकलकर सामने आई है। इस बदलाव से ग्लेशियर के पिघलने की आशंका भी अधिक बढ़ गई है। ब्रिटेन में सबसे ज्यादा कोरोना के मामले, जैसा कि आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया कि कह सकते हैं कि वहां पर तीसरी लहर की शुरुआत हो चुकी है। ब्रिटेन में कोरोना के संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं और कुछ महीने से चल रही राहत के बाद अब चिंता बढ़ गई है। डब्ल्यू एच ओ ने भी यूरोपीय देशों में यूरोपीय देशों को डेल्टा वेरिएंट के प्रति सावधान किया है। ब्रिटेन में पिछले 24 घंटे में संक्रमण के 7,540 नए मामले आए हैं। यह संख्या फरवरी के अंतिम सप्ताह के बाद सबसे ज्यादा है। यहाँ मरने वालों की संख्या एक लाख सत्ताईस हजार से ज्यादा हो गई है। कुल मरीजों की संख्या लगभग 45 लाख है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यूरोप के निदेशक डॉक्टर हेंस क्लूज ने यूरोपीय देशों को डेल्टा वेरिएंट को लेकर गंभीर चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि इस वेरिएंट की चपेट में यूरोप का अधिकांश क्षेत्र है और जरूरी नहीं है कि इस वेरिएंट पर सभी वैक्सीन कारगर हो जाएं।
यानी कि बहुत गंभीर चेतावनी। जी सेवन शिखर सम्मेलन के संपर्क सूत्रों को संबोधित करेंगे मोदी, संपर्क सत्रों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन के संपर्क यानी कि आउटरीच सत्रों को 12 और 13 जून को संबोधित करेंगे। यह ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के आमंत्रण पर डिजिटल माध्यम से इस सम्मेलन में शिरकत करेंगे। पिछले महीने विदेश मंत्रालय ने कहा था कि देश में कोरोना वायरस की गंभीर स्थिति को देखते हुए प्रधानमंत्री मोदी सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए ब्रिटेन का दौरा नहीं करेंगे। ब्रिटेन इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहा है और उसने भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया और दक्षिण अफ्रीका को जी सेवन सम्मेलन में आमंत्रित किया है। आपको पता होगा कि जी सेवन में कौन-कौन से देश हैं। जी सेवन में Canada, France, Germany, Italy, Japan, America और ब्रिटेन है। नेक्स्ट न्यूज़ है, बिहार में कोरोना से मौतों का आंकड़ा बदला, एक दिन में करीब तिहत्तर फीसदी की वृद्धि। देश में कोरोना से मौत का आंकड़ा बीते कई दिनों से लगभग 2000 प्रति दिन पर स्थिर होने के बाद 9 जून को अचानक 6000 के पार पहुंच गया। इसका प्रमुख कारण बिहार में कोरोना के कारण मौतों के आंकड़ों में करीब तिहत्तर फीसदी का बड़ा बदलाव होना है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक 7 जून 2021 तक बिहार में कोरोना से 5,424 लोगों की मौत हुई थी। मार्च 2020 से मार्च 2021 की 1600 मौत शामिल है, लेकिन अस्पताल और जिला स्तर पर सत्यापन में पता चला कि कोरोना से प्रदेश में अब तक 5,424 नहीं बल्कि 9,375 लोगों की मौत हुई है। यानी बिहार सरकार के पास 3,941 लोगों की मौत से कोरोना से मौत का आंकड़ा ही नहीं था। इस संबंध में पटना हाई कोर्ट में के दखल के बाद बनाई गई दो कमेटियों की रिपोर्ट में मौत का नया आंकड़ा सामने आया है। नेक्स्ट है कि देश की नई हरित क्रांति को सींचेंगे एमएसपी। एक तरफ इस वर्ष न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर खरीद पुराने रिकॉर्ड तोड़ रही है और विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा समर्थित कृषि बिल विरोधी आंदोलन का औचित्य कटघरे में खड़ा हो रहा है। दूसरी तरफ समिति सीमित रूप से ही सही एमएसपी फसल विविधीकरण व दूसरी हरित क्रांति का बड़ा उपकरण भी बनने जा रही है। दलहन और तिलहन का बड़ा बढ़ रहा रकबा और उपज का फायदा तो पिछले कुछ अरसे से दिखने लगा है। हरियाणा में पिछले दो वर्षों में दो वर्षों से धान की जगह दूसरी फसलों की खेती पर सात हजार रुपये प्रति एकड़ की वित्तीय मदद दी जाती है, जिससे लोगों ने लगभग एक लाख एकड़ में धान की खेती नहीं की है। चालू सीजन में यह लक्ष्य बढ़कर दो लाख एकड़ का हो गया है। स्पष्ट है कि आने वाले दिनों में केंद्र दूसरे राज्यों को भी ऐसी पहल करने को प्रोत्साहित करेगी। अब सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हरित क्रांति, हरित क्रांति क्या है। हरित क्रांति जो है वो अनाज, कृषि, इन सबसे जुड़ी मतलब नई टेक्नोलॉजी अपनाई जाए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा विकास हो सके। भारत की नई कृषि नीति सन उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ में लागू की गई थी, जिसमें अधिक अनाज देने वाले बीजों को बोया गया तथा कृषि की नई तकनीकों का इस्तेमाल किया गया, जिससे फसल उत्पादन में तीव्र वृद्धि हुई। इसे ही हरित क्रांति कहते हैं। तो आपको पता चल गया हरित क्रांति की शुरुआत हुई उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में भारत में। हरित क्रांति के जनक कौन है? हरित क्रांति के जनक हैं नॉर्मन बोरलॉग और भारत में हरित क्रांति के जनक हैं एम एस स्वामीनाथन। ये आपको पता होना चाहिए। बनारस और लखनऊ जैसे बाजार बन रहे कृषि निर्यात के नए केंद्र। अब बनारस और लखनऊ जैसे अपेक्षाकृत नए बाजार कृषि निर्यात के प्रमुख केंद्र के रूप में उभर रहे हैं। क्लस्टर आधारित कृषि निर्यात के प्रोत्साहन से यह संभव हो पाया है। वहीं भारतीय ऑर्गेनिक खाद्य पदार्थों की भी विदेश में लगातार मांग बढ़ रही है। अमेरिका को इन दिनों भारत के लाल चावल और गुड़ का बुरा या पाउडर पसंद आ रहा है, जो डेनमार्क भारतीय बाजार का स्वाद ले रहा है। लखनऊ के जामुन भी लंदन के बाजार तक पहुँच गए हैं। हाल ही में 500 किलोग्राम जामुन का लखनऊ से लंदन निर्यात किया गया है। वाणिज्य सचिव अनुप वाधवान ने बताया कि बीते वर्ष, वित्त वर्ष के दौरान कृषि व इससे संबंधित वस्तुओं के निर्यात में एक वर्ष पहले के मुकाबले सत्रह से सत्रह दशमलव तीन चार प्रतिशत की बढ़ोतरी रही है। वहीं ऑर्गेनिक वस्तुओं के निर्यात में पचास दशमलव नौ चार प्रतिशत का इजाफा रहा है। वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय के मुताबिक क्लस्टर आधारित कृषि निर्यात के प्रोत्साहन से बनारस, लखनऊ व चित्तूर जैसे नए बाजारों से कृषि उत्पादों का निर्यात होने लगा है। पिछले वर्ष पहली बार बनारस से हरी सब्जियों का निर्यात किया गया। बनारस से हरी मिर्च, कद्दू, मटर, खीरे का निर्यात शुरू हो गया। बनारसी लंगड़ा, रामखेड़ा जैसे कई निर्यात इसकी भी शुरुआत हुई है आम की। नेक्स्ट है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में पहला आर्टिकल है कि अभी दोस्ती को तैयार नहीं पाकिस्तान, और ये आर्टिकल लिखा है विदेश मंत्रालय में सचिव रहे विवेक काटजू द्वारा। इस साल फरवरी में भारत और पाकिस्तान की सेनाओं ने जम्मू कश्मीर में नियंत्रण रेखा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर संघर्ष विराम का जो निर्णय लिया, उससे उसके 100 दिन पूरे हो चुके हैं। इस दौरान सीमा पर शांति रही। इससे नियंत्रण रेखा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा के आसपास रहने वाले लोगों को भी बड़ी राहत मिली है। जाहिर सी बात है, जब युद्ध होता है तो सबसे जो मुश्किलें आती हैं वो युद्ध क्षेत्र, जो एक पर्टिकुलर युद्ध क्षेत्र होता है, उसके रिहायशी लोगों को आती है। लेकिन एक चीज बिल्कुल भी नहीं बदली और वह है पाकिस्तान द्वारा आतंकी ढांचे को कायम रखना। हमारे सेना प्रमुख जनरल मोहन मुकुंद नरवाने ने हाल ही में इस तथ्य को पुष्ट किया। यह यही दर्शाता है कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ आतंक की अपनी नीति को अभी भी छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। वह अपने उपयोग को लेकर बस सही बिसात बिछाना चाहता है।
जब से संघर्ष विराम हुआ है, तब से पाकिस्तान में कुछ महत्वपूर्ण घटनाक्रम हुए हैं। उनमें से यही संकेत मिलते हैं कि पाकिस्तान सैन्य और राजनीतिक वर्ग में भारत नीति को लेकर मतभेद बढ़ते जा रहे हैं। अब अगर हम इसमें आगे देखें कि अपने तमाम प्रयासों के बावजूद पाकिस्तान अभी भी एक खतरनाक जगह के रूप में कुख्यात है। वह विदेशी निवेश आकर्षित करने में अक्षम बना हुआ है। इसमें चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा सीपैक सीपैक यानी कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंतर्गत चीन से होने वाला निवेश शामिल नहीं है। सीपैक में ग्वादर बंदरगाह का विकास भी शामिल है। भारत के लिए उसके व्यापक सामरिक निहितार्थ हैं। वहीं चीन के लिए सीपैक का आर्थिक से कहीं अधिक सामरिक महत्व है। सीपैक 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 का फुल फॉर्म आपको पता चल गया, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसकी फंडिंग चाइना डेवलपमेंट बैंक करता है। ये चीन की महत्वाकांक्षी परियोजना है जो पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और अक्साई चीन जैसे विवादित इलाके से होकर गुजरता है। भारत इस प्रोजेक्ट का विरोध करता है क्योंकि यह पाक आधार अधिकृत कश्मीर से गुजरता है। तत्कालिक तौर पर पाकिस्तान यही चाहता है कि जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा बहाल किया जाए। इस दौरान कुरैशी ने भी कुछ लचीलापन दिखाया है। उन्होंने कहा कि अनुच्छेद 370 भले ही भारत का आंतरिक मामला हो, लेकिन कश्मीर एक विवादित मसला था। उनका यह बयान पाकिस्तान के रुख से उलट था। इसकी बड़ी प्रतिक्रिया हुई और कुरैशी को अपने बयान से पलटना पड़ा। समस्या यह है कि पाकिस्तान की भारत नीति में पाकिस्तानी सेना की सियासत का भी घालमेल हो रहा है। पाकिस्तान के एक प्रख्यात टीवी पत्रकार हामिद मीर ने अपने एक साथी पत्रकार को पिटवाने के मामले में जनरलों पर आरोप लगाते हुए कहा कि भारत को लेकर फौज का रवैया नरम होता जा रहा है। मीर ने यह भी कहा कि ऐसा करके सेना पाकिस्तानी आवाम की इच्छा के विरुद्ध जाने के साथ ही उसके संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना की नीतियों से भी विमुख हो रहा है। जानकारों का मानना है कि मीर के निशाने पर जनरल फैज हामिद थे, जो खुफिया एजेंसी आईएसआई के महानिदेशक हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है, हकीकत से अनजान किसान आंदोलन। और ये आर्टिकल लिखा है केंद्रीय सचिवालय सेवा के अधिकारी एवं कृषि मामलों के जानकार रमेश कुमार दुबे द्वारा। एक ओर जब कुछ किसान संगठन कृषि कानूनों की प्रतियां जलाकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, तो दूसरी ओर देश में गेहूं की रिकॉर्ड पैदावार और खरीदारी हुई है। बिना किसी बिचौलिए के सीधे किसानों के हाथों में, खातों में आप कह सकते हैं कि पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं किए गए हैं, जहां गेहूं की खरीद यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी आपको कल के वीडियो में बताया गया था एमएसपी होता क्या है, पर हो रही है। वहीं खुले बाजार में सरसों की कीमतें रिकॉर्ड बनी हुई हैं। कई मंडियों में सरसों आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल की दर से बिक रहा है, जबकि सरसों का एमएसपी चार हजार छः सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल है। गेहूं और सरसों की खरीद बिक्री के बनते रिकॉर्ड को देखते हुए कुछ एक किसान संगठनों द्वारा तीनों कृषि कानूनों का विरोध बेमानी ही लगता है। किसान संगठन अब कृषि कानून के विरोध से आगे बढ़कर भाजपा को हराने की मुहिम में जुट गए हैं। भारतीय खेती की सबसे बड़ी समस्या यह रही है कि सरकारों का पूरा जोर दूरगामी महत्व वाले निवेश पर न होकर सब्सिडी देने पर रहा है। यह सब्सिडी भी चुनिंदा क्षेत्रों फसलों पर केंद्रित रही है। इसका नतीजा यह निकला है कि विविध फसलों की खेती करने वाले भारतीय किसान चुनिंदा फसलों की खेती से उलझ कर रह गया है। हरित क्रांति रूपी एकांकी कृषि विकास से विकास से शुरू में तो खेती में खुशहाली आई, लेकिन जल्द ही उसकी सीमा प्रकट होने लगी। किसान नेता कुछ भी कहें, सरकार का पूरा जोर कृषि के विविधीकरण पर है। इससे न सिर्फ फसल चक्र का पालन होगा, बल्कि गेहूं धान की एक फसली खेती से भी मुक्ति मिलेगी। सरकार इससे परिचित है कि केवल खेती से किसानों की आमदनी को दोगुना करने का लक्ष्य हासिल नहीं होगा, इसलिए वह कृषि एवं ग्रामीण जीवन में आय परक गतिविधियों को शामिल कर रही है। किसानों को उनकी उपज की लाभकारी कीमत दिलाने के लिए सरकार ने गन्ने के साथ साथ गेहूं, चावल, मक्का और दूसरे खाद्यान्नों से भी एथेनॉल उत्पादन को मंजूरी दे दी है। इससे न सिर्फ अतिरिक्त अनाज की खपत हो जाएगी, बल्कि पेट्रोलियम के आयात पर निर्भरता घटाने में भी मदद मिलेगी। नेक्स्ट आर्टिकल है कि कोरोना से मौतों के आंकड़े। बिहार सरकार को कोरोना से हुई मौतों का आंकड़ा जिस तरह दुरुस्त करना पड़ा, उससे यह संदेह होता है कि कहीं इसी तरह गलत जो गलफत है वो अन्य राज्यों में तो नहीं हुई है। यह अच्छी बात है कि बिहार सरकार ने अपनी भूल स्वीकार कर ली है, लेकिन उसे इसकी तह तक जाना होगा कि आखिर यह गड़बड़ी हुई कैसे। कम से कम उसे आगे इस, उसके आगे इसके लिए सतर्क रहना होगा। कोरोना से हुई मौतों की निगरानी सही तरह से हो और उन्हें कम करके बताने छिपाने का कोई काम ना हो, इसके लिए भी जागरूकता दिखानी होगी। तो ये आज का यानी 11 जून 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।